स्वागत है दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे SBI clerk mains result related बात करेंगे। तो वीडियो को आप एंड तक देखना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये आपके लिए। तो दोस्तों देखिए वीडियो, दोस्तों SBI CLERK पे अभी क्या हुआ कि बहुत लोगों ने इस पे वीडियो बनाना बंद कर दिया। रीज़न क्या था, जितना व्यूज़ आना था आ गया, ठीक है। अब क्या है कि हमेशा अगर यही अपडेट मिले, मैं अपने बारे में भी कह रहा हूँ, ठीक है, ये हिसाब से आप समझ सकते हैं, हमेशा यही वीडियो डालेंगे, व्यूज़ तो मिलेंगे आपको, लेकिन रियलिटी क्या है कि रिजल्ट तो आएगा नहीं, ठीक है। लेकिन कैंडिडेट के क्या हो गया, एक स्टूडेंट्स के माइंड में क्या हो गया कि रिजल्ट का टेंशन हो गया SBI clerk mains का, क्योंकि बहुत का है कि लास्ट अटेम्प्ट है, डिमोटिवेटेड है, जॉब मिलेगा कि नहीं मिलेगा। बहुत का है कि प्रिपरेशन करने का दिल नहीं है और सिलेक्शन हो जाए बस सेटल हो जाऊँ, ठीक है। बहुत का है कि अगर रिजल्ट पता चल जाए उसके बाद नेक्स्ट प्रिपरेशन स्टार्ट करें। तो दोस्तों सबके माइंड में अलग-अलग अपना विचार चलते रहता है। तो दोस्तों एक आपको एक बात बताता हूँ, जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग में मेरा एक्सपेक्टेड था, जो मेरा रियलिटी था, मेरा जो एक्सपेक्टेशन था, जैसे 15 तारीख को मैं आपको बता रहा था कि 15 से 18 के बीच आएगा, क्योंकि SBI का अगर देखा गया है, ये रियलिटी बात है कि 45 टू 50 डेज़ के अंदर में रिजल्ट अक्सर देखने को मिला है। तो वो एक्सपेक्टेशन के हिसाब से मैं आपको बता रहा था कि 15 से 18 के बीच, क्योंकि 19 से इलेक्शन था, तो 15 से 18 के बीच में मेरा एक्सपेक्टेशन था कि रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन आया नहीं, ठीक है दोस्तों। तो इसी कारण मैं वीडियोस बना रहा था और मेरा एक्सपेक्टेशन जितने भी वीडियो आपने देखा होगा कि 15 से 18 मैंने बहुत बार कहा है और बहुत लोगों ने जो मैंने कहा वो बात रिपीट किया है, आप अगर देखे होंगे वीडियो तो। तो दोस्तों इससे हमें ये पता चलता है, देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा एक्सपेक्टेशन था 15 से 18 व्यूज़, आप सोच सकते हैं हाँ व्यूज़ के लिए वीडियो बनाया, लेकिन रियलिटी भी तो था कि 45 दिन के आसपास आ, अपना रिजल्ट आ जाता था, ठीक है। तो वो आया नहीं तो दिमाग में टेंशन हो गया, ठीक है। तो मेरे मुझे भी लगा अगर 15 से 18 के बीच में नहीं आ रहा है तो हो सकता है उन्नीस, 19 से तो आना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन हमें ये देखने को मिला था कि S B I C B O का एक notice, S B I S O का नोटिस कि आपका इलेक्शन के बाद ही आपको देखने को मिलेगा रिजल्ट या कुछ भी प्रोसेस, लेकिन SBI CLERK का हमें कुछ ऐसा नोटिस नहीं मिला था। तो दोस्तों इसलिए मेरे हिसाब से मुझे लगा कि हो सकता है कि आपका उन्नीस अठारह तक नहीं आया रिजल्ट तो आपके अठारह के बाद आ जाए रिजल्ट, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों और एक बात कहता हूँ, अठारह के बाद भी रिजल्ट नहीं आया, उन्नीस बीस को नहीं आया, लेकिन कुछ ना कुछ हमें उन्नीस बीस के बाद भी देखने को मिला कि कुछ प्रोसेस चल रहे थे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट आ गया था कुछ ना कुछ, तो रिज़ल्ट आ गया था। जैसे आपको पता होगा यूपीएससी का रिज़ल्ट आ गया था, अभी देखेंगे तो जेईई मेंस का रिज़ल्ट आ गया है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे प्रोसेस चल रहे हैं अभी। तो SBI कहीं पे मेंशन नहीं किया था कि इलेक्शन के बाद आएगा, लेकिन एक पॉइंट था वहाँ पर, एक पॉइंट था, एक, एक मैसेज आया था, एक नोटिस आया था जिसमें सारे रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए लिखा गया था कि आपके इलेक्शन के बाद ही होगा। तो वो नोटिस भी मैंने आपको देखा था, वीडियो बनाया था, लेकिन लोग कंफ्यूज क्यों हो गए थे, क्योंकि सीबीओ का और एसओ का सेपरेटली आया था, तो सबका एक्सपेक्टेशन था कि SBI CLERK का भी सेपरेटली आएगा, लेकिन सेपरेटली आया नहीं। तो दोस्तों इसी कारण वीडियोस बनते गए लोगों को, ठीक है, और लोग अपने अपने बात कहते गए, और मेरा तो मैं भी वही कह रहा था, लेकिन मेरा जो एक्सपेक्टेशन था मेरे हिसाब से, लेकिन मुझे अब लगता है कि अब रिज़ल्ट आने का कोई चांस नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब भी कोई चांस नहीं है रिज़ल्ट आने का, क्योंकि एक नोटिस है, इंपॉर्टेंट नोटिस, अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। एक इंपॉर्टेंट नोटिस आपको मैं दिखा देता हूँ, और बहुत जगह ये भी मेंशन है, आप जाकर देख लें, कोई कोई साइट्स पे आपको मिल जाएंगे, आप गूगल में सर्च करेंगे आपको खुद पता चल जाएगा कि 10 जून तक रिजल्ट आने की प्रोबेबिलिटी है, चांसेस है। तो क्या है चांसेस, आ सकता है कि नहीं? देखिए इलेक्शन ख़त्म होगा उसके बाद कभी भी आ सकता है, ठीक है। और एक बात मैं क्यों कह रहा हूँ इलेक्शन के बाद रिजल्ट आने का चांसेस है, रीज़न मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है, ये पॉसिबिलिटी है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, ये अड्डा का सोर्स है, ठीक है, यहाँ से दिखाता हूँ। यहाँ पे जैसे यहाँ पे मेंशन है, अगर आप देखेंगे तो SBI main score card June 2024 में, कट ऑफ 2024 में, ये सभी को पता है, ठीक है, ठीक है, जून में मेंशन है। लेकिन एक ये जो नोटिस था, याद होगा आपको, मैंने दिखाया भी था ये नोटिस आपको, ठीक है। To whomsoever it may concern, all candidate are advised that declaration of result of all ongoing recruitment, मतलब डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट जितना भी ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है, ठीक है, मतलब in the financial year 2023-24 is deferred as per ministry of finance, मतलब 18 लोकसभा इलेक्शन के, मतलब इसके बाद ही completion of entire 18 Lok Sabha election process is release by election commission of India, ठीक है दोस्तों। तो इससे हमें ये पता चलता है, ये जो नोटिस था, ये ये इसका मतलब यही है कि कोई भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस हो, सी बी हो, एस ओ हो, SBI CLERK MAINS हो, ये आपका इलेक्शन के बाद ही देखने को मिलेगा। तो वो जो सेपरेटली आया था सी बी ओ का और एस ओ का, वो कन्फ्यूजन क्रिएट किया और लोगों ने उसका यूज़ किया, बहुत लोगों ने यूज़ किया, ठीक है, व्यूज़ के लिए। और आपको मेरा बात ये पता होगा कि मैं वीडियोस अक्सर बनाता हूँ, रिजल्ट रिलेटेड हो तो 10 भी वीडियो बना देता हूँ, लेकिन मेरा पॉइंट वही रहता है, आप एग्री करोगे कि नहीं करोगे वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन मैंने जो 15 से 18 की बात बताया वो आपको हमेशा बताया, जो मेरा एक्सपेक्टेशन था। उसके बाद बताया कि अनएक्सपेक्टेड है, ठीक है। अभी भी मैं ये मानता हूँ कि अनएक्सपेक्टेड है, क्योंकि SBI ने रिलीज़ नहीं किया है सेपरेटली। लेकिन ये मैसेज देखकर हमें ये लगता है कि इलेक्शन के बाद ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात आपको बताता हूँ, इलेक्शन का, इलेक्शन ख़त्म होने का इंतज़ार ना करें।
ठीक है दोस्तों, अभी अप्रैल का एंड है, मई एक महीना है आपके पास, जून है, आपको मई जून में आईबीपीएस का नोटिफिकेशन डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो मेरा बस यही कहना है कि आप लोग अपना प्रिपरेशन बहुत तगड़े तरीक़ा से करें। जो लोग SBI CLERK का रिज़ल्ट का वेट करेंगे वो बहुत डिले हो जाएंगे और बहुत लेट हो जाएंगे और बहुत पीछे हो जाएंगे। तो स्पेशली सारे मेरे भाई बहन जो भी देख रहे हैं, आप कहीं से भी देख रहे हैं, तो आप ये बात याद रखना कि मैंने आपको कहा था 18 अप्रैल को अगर रिज़ल्ट नहीं आता है, 19 तारीख से आप मेंस के लिए प्रिपरेशन में लग जाओ। प्रीलिम्स अगर हो गया है आपका अच्छे से प्रिपरेशन, तो मेंस की मॉक लगाओ डेली का डेली, और इस पर फोकस करो नेक्स्ट एग्जाम का। ये SBI CLERK MAINS का रिजल्ट का चक्कर अब छोड़ दो दिमाग से। तो I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे कि सारा मुद्दा क्या है और मैंने जो एंटायर बात आपको बताया है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है। ठीक है दोस्तों, तो SBI CLERK का जो मेंस का जो रिज़ल्ट है वो आपको जून में ही इलेक्शन के बाद ही देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या करना है, अभी I B P S, R R B P O, R R B clerk, I B P S clerk, I B P S P O, जो भी आने वाले हैं रिक्रूटमेंट आपको जून में देखने को मिलेगा। तो इसका प्रिपरेशन आपको एकदम डेडिकेशन से करना है, ठीक है। और टाइम जो एक महीना है आपको, मई का टाइम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चला गया एक बार तो आपको दोबारा नहीं आने वाला है। तो इसलिए रिजल्ट का वेट करना आप छोड़ दें और डेडिकेशन से आप प्रिपरेशन में लग जाएं। तो मेरे हिसाब से 10 जून जो मेंशन है ऑफिशियली, बहुत सारे सोर्सेज बता रहे हैं 10 जून। ऐसा प्रीवियसली हुआ है कि जो भी डेट मेंशन हुआ है या वायरल हुआ है यूट्यूब पर या एक्सपेक्टेड, ठीक है, तो इस पर रिजल्ट भी आया है बहुत बार। तो हो होप सो कि इलेक्शन के बाद आपको 3-4 तारीख के बाद आपको रिजल्ट देखने को मिले और ये 10 जून हो सकता है कि आपका रिजल्ट आ जाए। लेकिन आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपको मेहनत से प्रिपरेशन करना है नेक्स्ट एग्जाम के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और स्पेशली NORTH EAST के लिए मेरा यही मैसेज है कि आप लोग वेट ना करें, ठीक है। कट ऑफ पर मैंने वीडियो बना दिया है पूरा सेपरेटली, पूरा NORTH EAST स्टेट का, तो आप लोग जाकर वो वीडियो देखें, एक बार एनालिसिस करें, बहुत इंपॉर्टेंट है। और हो सके हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको लिंक कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाएगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।